नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। यहाँ पर इस हैंड में सबसे पहले उन सारे रीजंस के बारे में मैं बताया जाएगा जिसके कारण आपको मैरिड लाइफ इशू और करियर के रिगार्डिंग स्ट्रगल स्ट्रेसेस आ रहे हैं और ये कब तक रहेगा और इसके सुधरने के क्या चांसेस है या इसके रिगार्डिंग फ्यूचर के क्या इंडिकेशंस आ रहे हैं। तो सबसे पहले जब भी हथेली में आइलैंड के साइंस बनते हैं तो ये बिल्कुल भी ठीक नहीं माना जाता है, क्योंकि इस कंडीशन में लाइफ एक प्रकार से रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है जिसमें कोई भी नया काम नहीं हो पाता है, कोई भी ग्रोथ नहीं हो पाती है, लाइफ एक तरीके से स्टक होती दिखाई देती है जिसमें कुछ भी नया, अच्छा या मन मुताबिक नहीं होता है। तो अगर हम आपके लाइफ लाइन के रिगार्डिंग इसका जजमेंट लें तो यहाँ पर यह समय आपके जीवन में स्टार्ट तकरीबन हो चुका था अराउंड थर्टी फोर के एज के आसपास में, और ये जो आइलैंड का फॉर्मेशन है ये एटलीस्ट थ्री ईयर के आसपास में, यानी थर्टी फोर से लेकर थर्टी सेवन के एज में, यानी अभी लास्ट स्टेज पे आप चल रहे हैं जिसमें आपका लाइफ एक प्रकार से स्टक है। अब यहाँ पर आइलैंड का फॉर्मेशन बना हुआ है और यही सेम टू सेम आइलैंड का फॉर्मेशन माइंड लाइन के ऊपर भी है। तो जब माइंड लाइन के ऊपर आइलैंड होता है तो ये सीधे के सीधे आपको मेंटल स्ट्रेस, प्रेशर, एंजाइटी देने लगता है और उसके पीछे रीज़न जैसा कि लाइफ लाइन भी है तो ये आपको क्या करेगा कि करियर के रिगार्डिंग, फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग स्ट्रगल एंड स्ट्रेसेस ज़्यादा देगा। अब आपके केस में जो मंगल का क्षेत्र है वो तकरीबन विकसित सामान्य है, लेकिन सहयोगी रेखा एक अच्छी है, दूसरी आपके हथेली में एक जो यहाँ मरकरी लाइन है वो ज़्यादा अच्छी है। तो इस कंडीशन में ये हेल्थ में बार बार सुधार कर दे रहा है, जैसे कि हेल्थ में बहुत जल्दी रिकवर होना, बहुत ज़्यादा कोई मेजर इशू हेल्थ के रिगार्डिंग ना आना, लेकिन फैमिली लाइफ के स्ट्रगल को ये बढ़ा दे रहा है और ये करियर के रिगार्डिंग भी अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी दे रहा है। तो ये जो आपके ऊपर जो स्ट्रगल स्ट्रेसेस है ये एटलीस्ट मान के चलिए कि तीन से चार महीने एटलीस्ट और रहने वाला है। चार महीने के बाद में आपके जीवन में बहुत ज़्यादा सकारात्मक परिवर्तन होने वाला है। उसके पीछे कुछ अनदर इंडिकेशंस हैं, जैसे कि यहाँ पर आप बारीकी से देखें तो एक आपको प्रोग्रेस लाइन दिखेगी जाते हुए, दूसरी लाइन दिखेगी, तीसरी, चौथी और फिर ऐसे छोटी छोटी और भी रेखाएं निकल रही हैं। लेकिन ये जो प्रोग्रेस लाइन निकल रही है ये इस बात को दर्शा रही है कि कोई भी बड़ा डिज़ायर, एम्बिशन आपके खुद के ही मेहनत के द्वारा आप पूर्ण करेंगे। खासकर आपके करियर में ग्रोथ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा ब्राइट है, थर्टी एट जैसे उम्र आप टच करेंगे। इसके जस्ट बाद में अगर आप बारीकी से देखें तो आपके इस क्षेत्र में ध्यान से देखिए तो लाइफ लाइन में थोड़ा सा यहाँ पर जो है चेंजेस होता दिखाई दे रहा है इस प्रकार से। तो ये सीधे के सीधे standard of living, luxuries and comforts में पॉजिटिवली चेंजेस लाता है। और जब इस प्रकार की कोई भी अनदर लाइन निकलती है तो इस कंडीशन में अधिकतर ये यहाँ पर पाया गया है कि कोई भी डिवाइन हेल्प मिलता है। इस कंडीशन में कोई भी व्यक्ति विशेष आपके जीवन में एक ऐसा आएगा या कोई आ सकती है जिसके कारण आपका लाइफ बहुत ज़्यादा बैलेंस होना शुरू हो जाए, क्योंकि ये डिवाइन हेल्प होता है तो ये लाइफ लाइन के पीछे में आता है, इसीलिए बैक सपोर्ट को इंडिकेट करता है कि आपके लाइफ में डेफिनेटली सपोर्ट सिस्टम किसी अनदर पर्सन के द्वारा आएगा।
तो यहाँ पर ये जैसे कि आपकी सेकंड मैरिज है, थोड़ा सा अगर आप पेशेंस रखें, रेमेडीज़ को अगर फॉलो करें, क्योंकि आपके हथेली में अगर हम देख सकते हैं तो आपका शुक्र थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर पीड़ित है। शुक्र पर जब इतनी सारी आड़ी रेखाएं होती हैं या जालीनुमा आकृति होती है तो इस कंडीशन में जो एक प्रकार से भरोसा होता है पार्टनर के रिगार्डिंग वो थोड़ा कम होता है। बिलीव सिस्टम कम होने के कारण यहाँ पर डाउट्स बहुत ज़्यादा क्रिएट होने लगते हैं और ये सेक्सुअल प्लेजर और तमाम तरह के प्लेजर एंड फ्रूटफुलनेस का कारक है, तो उन सारी चीज़ों में भी कहीं ना कहीं कमी आते हुए दिखाई देती है। और भी अनदर रीजंस होते हैं शुक्र पर जब जालीनुमा आकृति हो तो मैरिड लाइफ के डिस्टर्ब होने के, लेकिन ये कुछ मेन रीजंस हैं। तो यहाँ पर ये जो सपोर्टिव लाइन आ रही है ये इस बात को इंश्योर कर रही है, कंफर्म कर रही है कि डेफिनेटली आपका ये मैरिड लाइफ बच जाएगा। इन द सेंस आपको आपके इन लॉज के द्वारा, पार्टनर के द्वारा मनी के रिगार्डिंग भी सपोर्ट मिलने के संपूर्ण चांसेस है। तभी तो यहाँ पर आपकी इतनी साफ लेवल पे साफ सुथरी तरीके से दिखाई दे रही है कि प्रोग्रेस लाइन लगातार निकल रही है। तो यहाँ पर ये सेल्फ मेड लक को क्रिएट कर रहा है, ये सपोर्ट सिस्टम को दर्शा रहा है। और अगर हम इसका जजमेंट लें आपके माइंड लाइन पर आकर के, तो देखिए माइंड लाइन पे आपका आइलैंड बनना अराउंड 27 के एज से स्टार्ट हो गया था, यहाँ पर ये देख सकते हैं। तो 27 के एज से एनजाइटी, मेंटल स्ट्रेस, प्रेशर या छोटी-छोटी बातों में नर्वसनेस आना या फिर कहीं ना कहीं सैडनेस या लोनलीनेस आना, वो किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग आ सकता है। यहाँ जो आइलैंड है इसमें कनेक्शन किसका है, लक लाइन का। तो लक लाइन क्या दर्शाती है, करियर को, क्योंकि ये सैटर्न के ऊपर जा रही है तो ऑब्वियस है कि करियर के रिगार्डिंग भी आपका सेटिस्फेक्शन नहीं है। लेकिन इसके बाद का क्या, इसके बाद की स्थिति बहुत अच्छी दिखाई दे रही है। 38 के एज में ये जो आइलैंड है ये फॉर्मेशन खत्म हो रहा है और बारीकी से यहाँ देखा जाए तो एक बहुत ही मजबूत शाखा निकल के मरकरी की तरफ जा रही है, जो कहीं ना कहीं अर्निंग कैपेबिलिटी को, आपके लर्निंग स्किल्स को या किसी भी काम में स्पेशलिस्ट होने जैसे योगों को भी निर्मित करता है। तो ये जो रेखा है ये मेंटल स्ट्रेंथ को, अर्निंग कैपेबिलिटी को और पोजीशन को भी इनफेक्ट बढ़ाती है। तो एक तो ये कॉम्बिनेशन अच्छा दिखा और उसके बाद कोई भी आइलैंड का साइन नहीं बन रहा है। और ये जो जितनी भी नीचे छोटी-छोटी रेखा रही है ये रेगुलर बेस्ड होने वाले चैलेंजेस को या एक प्रकार से मेंटल वर्क प्रेशर को इंडिकेट कर रहा है, लेकिन कोई ये नेगेटिव साइन नहीं हो रहा है। इसका बाद आप देखेंगे तो ट्रायंगल का साइन बन रहा है जो प्रॉपर्टी देता है, फिर अनदर ट्रायंगल या अनदर इस प्रकार का जो साइन होता है ये पावर पोजीशन अथॉरिटी देता है। तो मान के चलिए कि 95% प्रॉब्लम लाइफ का निकल चुका है, मात्र 5% बचा है, तो हार्डली वो 4 महीने के अंतर्गत खत्म हो जाएगा। अब इसमें रेमेडी आपको ये करनी है शुक्र के रिगार्डिंग सबसे पहले तो कि आप यहाँ पर राहु की जितनी भी चीज़ें हैं उनको छोड़िए। इनकेस अगर आप इनका सेवन करते जैसे धूम्रपान, चाय, नॉनवेज और एक प्रकार से कॉफ़ी, ये सारी चीज़ें राहु की मेनली चीज़ें हैं। शराब भी शनि और राहु का ही मिक्स होता है। इन सारी चीज़ों को छोड़ने का तात्पर्य यह है कि इनके रिगार्डिंग आप डोनेशन शुरू करिए। दूसरी बात तो शुक्र डायरेक्टली यहाँ पर डिनोट करते हैं छोटी कन्याओं से।
तो छोटी कन्याओं के लिए जो भी आप सेवा दे सकें, इन द सेंस दान, कुछ भी उनके रिगार्डिंग आप दान कर सके तो वो आप डेफिनेटली करें। बच्चियों को कपड़े डेफिनेटली देवें, क्योंकि ये कपड़े भी शुक्र का ही कारक है। तो इससे कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि आपके मैरिड लाइफ में कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी आना शुरू हो रहा है, फ्रूटफुलनेस आना शुरू हो रहा है। दूसरा, जो हल्दी है उसका सेवन थोड़ा अपने खानों में ज़्यादा यहाँ पर किया करें। और हेल्थ के रिगार्डिंग अगर नेगेटिविटी कहीं से भी आ रही है तो हल्दी का सौंठ होता है, उसको अपने पास आप रख सकते हैं। इससे जुपिटर के रिगार्डिंग ब्लेसिंग्स आना शुरू होगा, तो हेल्थ के साथ साथ जो आपके लाइफ में अर्निंग कैपेबिलिटी है और जो फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग बैलेंस चाहिए वो आना यहाँ पर आपका शुरू होना लग जाएगा। दूसरा, यहाँ पर आप महालक्ष्मी की भी आराधना कर सकते हैं, पार्वती जी की भी आराधना कर सकते हैं। जब आप अपने कुल देवी देवता या इन देवियों की आराधना शुरू करेंगे तो इसमें कुछ नहीं करना है, किसी भी मंदिर पर रेगुलर बेस विजिट करते रहें, या मैं आपको एक से दो लिंक कैसे दे दूंगा जो सहस्त्र नाम के रिगार्डिंग है, आप उसको भी सुन सकते हैं। ये चीज़ें आप अपने लाइफ में जब स्टार्ट करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलना शुरू होगा, स्टेबिलिटी आना शुरू होगा, और सबसे मेन है कि पीस एंड हैप्पीनेस आपके लाइफ में जो इतने टाइम से गायब है वो आना शुरू हो जाएगा, और प्लेजर की जितनी भी फुलफिलमेंट है वो धीरे धीरे बढ़ना शुरू होगी। इसीलिए तो यहाँ पर आपके इतने पॉजिटिव साइंस, एक तो ये रेखा होगी, दूसरी ये सपोर्टिव लाइन हो गई, तीन चार पाँच छः, ये सारी रेखाएं मल्टीपल सपोर्ट सिस्टम को दर्शा रही है। तो थर्टी एट जैसे आप टच कर लेंगे, बहुत सारे लोग आपके जीवन में नए नए आना शुरू हो जाएंगे। तो इसलिए बिल्कुल चिंता मत करिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, थोड़ा सा और कष्ट है ये निकल जाएगा, उसके बाद कोई मेजरली इशू आपको थ्रू आउट द लाइफ नहीं आना है। अब यहाँ पर आपके अनदर पाम्पिंग में आते हैं, उसमें फिंगर, थंब और फीचर्स के रिगार्डिंग के एनालिसिस के बाद फिर वापस से हम राइट हैंड पे ही आएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी जो फिंगर की लेंथ है पूरे पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी और हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है। इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना, थॉट्स पर थोड़ा जल्दी रिएक्ट कर देना और इम्पेशेंट टाइप का नेचर पर्सनैलिटी क्रिएट होना, क्योंकि आपके पाम का जो साइज़ है वो यहाँ पर रेक्टेंगुलर शेप में कन्वर्ट हो रहा है और इस कंडीशन में रेक्टेंगुलर शेप होना शॉर्ट फिंगर फायर हैंड को इंडिकेट करता है और ये बेसिकली व्यक्ति को इमोशनल, इम्पेशेंट और इम्पल्सिव बनाता है। तो quick decision taking skills on the behalf of feelings यहाँ पर सबसे पहले तो देखने को मिलता है। और मूड स्विंग्स जैसे इश्यूज बहुत जल्दी आते हैं क्योंकि आपका जो पाम है थोड़ा सा साइकिक टाइप का है और ये कोई ख़राब पाम नहीं होता, लेकिन ये थोड़ा सा सेंसिटिव पर्सनैलिटी को इंडिकेट करता है। जो व्यक्ति छोटी छोटी बात पे ओवर थिंक कर जाते हैं, राई का पहाड़ कर जाते हैं, प्लानिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, एग्जीक्यूशन कम होती है और इमीडिएट एक्शन लेते हैं या इमीडिएट मूड स्विंग्स जैसे इश्यूज आते हैं, तब ये कॉम्बिनेशन होता है। इसका एकमात्र रेमेडी यही है कि आप सुबह जल्दी उठें, प्राणायाम करें, योगा करें या फिर जॉगिंग जैसी चीज़ें करें। जितना फ्रेश एयर अंदर जाएगा उतना ज़्यादा पीस एंड हैप्पीनेस थ्रू मतलब पूरे बॉडी पार्ट्स में जब जाएगी तो सारे के सारे ग्रह कहीं ना कहीं अच्छे रिस्पॉन्स देना शुरू करेंगे।
तो ये आप ये जो है काम डेफिनेटली प्रेफर कर सकते हैं। और इसके अलावा बात करें यहाँ पर आपके फिंगर के लेंथ के विषय में, तो देख सकते हैं कि जो लिटिल फिंगर है उसका साइज शॉर्ट है, तो इस कंडीशन में शाइनेस और मन के अंदर बात को दबाना और स्टेज फियर जैसे इश्यूज देखने को मिलते हैं। कभी भी बिना सोचे समझे कमिटमेंट मत करिएगा या फिर कमिटमेंट करिएगा ही मत, क्योंकि वो फुलफिल करने में बहुत दिक्कत परेशानी आती है। मनी मैनेजमेंट थोड़ा वीक इस कंडीशन में होता है, इसलिए खर्चीलापन ज़्यादा रहता है। फर्स्ट फिंगर की लेंथ थोड़ी ज़्यादा है तो आप थोड़े से यहाँ पर कह सकते हैं कि सेल्फ रिस्पेक्टिव पर्सनैलिटी के ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। इसको दूसरे लोग ईगो समझ सकते हैं, लेकिन आप किसी के सामने झुक नहीं पाते चाह करके भी। आपको सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत प्यारा रहेगा, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी रहेगी और इस कंडीशन में टॉप पोजीशन एंड अथॉरिटी के लिए काम भी करते हैं। अब बस दिक्कत यही है कि योग्यता इतनी बड़ी है और काम इतना छोटा कर रहे हैं, तो ऑब्वियस है कि मेंटल प्रेशर कितना आपके ऊपर आ रहा है वो दिख रहा है। लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपके हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या बढ़ेगी। फर्स्ट फिंगर का झुकाव सैटर्न की तरफ बहुत स्ट्रांगली जा रहा है, तो आध्यात्मिक रुचि, धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति को ये उत्पन्न करता है। और जब भी लिटिल फिंगर का झुकाव थर्ड फिंगर की तरफ होता है तो फैमिली ओरिएंटेड पर्सनैलिटी होती है। फैमिली के रिगार्डिंग पर्सनल लाइफ में भी अगर सेक्रीफाइस करना पड़े कर जाते हैं। सीधी खड़ी रेखा फ्रेंडली नेचर इन अप्रोच, आड़ी रेखा रिश्तों में होने वाले थोड़े अनबन मतभेद या दूरियों को भी व्यक्त कर रहा है। फिंगर के जो यहाँ पर आपके नोट्स हैं ये कुल मिलाकर के डेवलप क्लियर कट नहीं है, जो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी होता है। तो डिसीजन लेने में डिफिकल्टीज आती है, किसी ना किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है, इसलिए हमेशा अपना एडवाइजरी अच्छा रखिएगा। फेलेंजेस की स्थिति और इंटरनल मार्क्स की स्थिति थोड़ी सी दब रही है, तो फिजिकल फिटनेस के अतिरिक्त थोड़ा एक्सरसाइज जैसी चीज़ों को करें, क्योंकि जब भी मंगल साइड से इस प्रकार से दबता है, थोड़ा आलस से भर देता है, तो फिजिकल फिटनेस प्रॉपरली हो नहीं पाती है या एक्टिविटी। थंब का जो साइज़ है वो यहाँ पर आपका सशक्त है, देख सकते हैं जहाँ थंब का जॉइंट पॉइंट है मांसल कम है, तो आप जैसे ज़्यादा लड़ाई झगड़ा बहसबाजी जैसी चीज़ों से कोसों दूर होते हैं। और यव का चिन्ह भी आपके हथेली में है, जो इंट्यूशन या सिक्स सेंस के लिए बहुत अच्छा होता है, इसलिए मेडिटेशन करना, किसी भी प्रकार का दान धर्म पूजा पाठ करना आपके लिए कभी बेकार नहीं जाएगा। पाम का साइज जब लंबाई में अच्छा होता है तो ये lots of desire and dream create करता है। और पहले ही हम लेफ्ट हैंड में देख लें तो यहाँ पर देख सकते हैं कि माइंड लाइन पूरा का पूरा इंडिपेंडेंट है लाइफ लाइन से, तो बहुत ज़िद्दी किस्म की प्रवृत्ति होती है। हृदय रेखा जुपिटर पर चल गई तो बहुत इमोशनल व सेंटिमेंटल पर्सनैलिटी होती है। आपका जो स्टार्टिंग लाइफ रहा यानी अराउंड 24 के आसपास तक का उम्र, उसमें आपको एग्रेशन बहुत ख़राब था और लाइफ में हेल्थ के रिगार्डिंग बिल्कुल भी स्टेबिलिटी या फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी नहीं थी। इनफैक्ट संघर्ष हेल्थ और फैमिली के रिगार्डिंग ज़्यादा चल रहा था। इसके अलावा अगर हम देखें तो आपके हथेली में चंद्र भी थोड़ा सा यहाँ पर जो है विचलित दिखाई दे रहा है, जिसके कारण मन एकाग्रचित नहीं होता, रेस्टलेसनेस रहता है। लेकिन आपका माइंड जो आउटर मार्स से कनेक्ट कर गया तो इसने कभी भी आपको हिम्मत हारने नहीं दिया, क्योंकि यह व्यक्ति को किसी भी तरह से घुटने टेकने नहीं देता, हिम्मत हारने नहीं देता और हर परिस्थिति, माहौल या विपरीत लोगों का सामना डट करके करवाता है। तो मानसिकता बहुत ही मजबूत यहाँ पर आपकी है। तो ये गॉड गिफ्ट है जिसके कारण इतने सारे स्ट्रगल को आप फेस करते आए हैं, बस 5% अब बच गया है।
और वो भी तकरीबन हंसते खेलते निकल ही जाएगा। अब हम आते हैं वापस से आपके डोमिनेटिंग हैंड पे। तो सारे के सारे पर्वत डेवलप्ड है एक्सेप्ट इंटरनल मार्क्स, इसीलिए सिर्फ फिजिकल फिटनेस के रिगार्डिंग काम करें, हेल्थ स्टेमिना एनर्जी के रिगार्डिंग कोई इशू फिर नहीं आएगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके जुपिटर माउंट के रिगार्डिंग। तो देखिए जुपिटर माउंट जब भी इस प्रकार से एक्टिव होता है तो प्राण जाए पर वचन ना जाए, यानी इसका तात्पर्य निकलता है हस्तरेखा में कि ऐसे जातक कुछ भी अपना लॉस कर सकते हैं, सेल्फ रिस्पेक्ट लॉस नहीं कर सकते। फैमिली बैकग्राउंड कहीं ना कहीं आपका स्ट्रॉन्ग रहा है, नॉलेज जेबल पर्सनैलिटी यहाँ पर आपकी अच्छी दिखाई दे रही है, और आप जैसे जातक बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी लेने वाले होते हैं, इसलिए कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से मना नहीं करते। तो एट द एंड आपको उस प्रकार का रिस्पेक्ट, सोसाइटी में जो है वैल्यू, अथॉरिटी, पावर, पोजीशन सब चीज़ मिलेगा। जितनी आड़ी रेखाएं होती हैं उतना अर्निंग कैपेबिलिटी बढ़ता है, दयालुपन बढ़ता है, धार्मिकता बढ़ती है, तमाम तरह के धर्म ग्रंथ या रहस्य विद्याओं के प्रति रुचि बढ़ती है। आप जैसे जातक कितने ज़्यादा सिंपैथेटिकल या एक प्रकार से इमोशनल होते हैं कि दूसरों की भावनाओं की बहुत ज़्यादा कदर करते हैं, मतलब बहुत जल्दी समझ जाएंगे कि कौन व्यक्ति दुखी है, किसको क्या ज़रूरत है, इसीलिए कोई अगर सामने हाथ फैला दे, खाली हाथ आप जाने नहीं देंगे। निर्जीव वस्तुओं से भी बहुत जल्दी लगाव हो जाता है, ट्रस्ट बहुत जल्दी दूसरों पर कर देते हैं, दयालुपन इतना होता है कि अगर कोई चीट करके गया, सामने आके रो दिया, फिर वापस से अटैचमेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर इतना सारा अटैचमेंट आप अगर ईश्वर से लगा लें तो ईश्वर तो ऐसे हैं कि कभी साथ या हाथ छोड़ेंगे ही नहीं आपका, आपको मोहताज ही नहीं होने देंगे किसी के सामने हाथ फैलाने का या चिंता करने का। इसीलिए यहाँ पर आपको शुक्र के भी रेमेडी में कहा गया कि मंदिर विजिट करें। अब आप जैसे फॉरेन से भी बिलोंग करें तो वहाँ थोड़ा हो सकता है कि मुश्किल आपको पड़ा है जाए, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसे जगह से हमेशा कांटेक्ट बना करके रखना चाहिए जहाँ पर पीस मिले, जहाँ पर थोड़े डिवाइन हेल्प हो, जहाँ पर कहीं ना कहीं आप मेडिटेशन या कंसंट्रेशन कर सकें। आप देखिए कितना drastic change within the couple of days आपको आ जाएगा। सैटर्न के रिगार्डिंग हम बात करें तो आपकी हार्ट लाइन जितनी है सब हार्ट, हार्ट लाइन पे मेनली आपकी लक लाइन रुक रही है। जब इस प्रकार की लक लाइन होती है तो लाइफ में किसी प्रकार की रिसोर्सेज की कमी नहीं होती, सिर्फ इंटरनल पीस या हैप्पीनेस और सेटिस्फेक्शन की कमी होती है, क्योंकि सैटर्न हमको यही देते हैं। क्यों हो रही है? क्योंकि आप इमोशनल रिएक्ट ज़्यादा कर रहे हैं, ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग कर रहे हैं, बेचैन ज़्यादा हैं, तो बनते बनते काम बिगड़ते हैं। क्योंकि जो काम कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग ट्रस्ट भी इतना ज़्यादा होता नहीं है, अंधविश्वास होता नहीं है किसी भी प्रकार की चीज़ों में। जैसे कि आप कोई भी काम शुरू तो ईजिली कर लेंगे लेकिन प्रॉपर एंडिंग नहीं होगा। अब जैसे आपको इतने सारे सजेशन या उपाय भी दिए यहाँ दिए गए हैं, लेकिन ये रेखा दर्शा रही है कि आप कहीं ना कहीं इन सारे उपाय पर भी इतना ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर जब हार्ट लाइन पर लक लाइन रुकती है तो व्यक्ति के अधिकतर काम एन वक्त पर आकर के रुकेंगे, नहीं तो काम बनने में देरी आएगी। तो इसका क्या रेमेडी है? इसका रेमेडी सिर्फ इतना है कि एक समय पर एक काम करिए, फोकस होकर के काम करिए, जब तक कोई काम खत्म ना हो दूसरा काम हाथ में मत लीजिए। इमोशनल कितने ही डिस्टर्ब क्यों ना हो, अपने काम के ऊपर अफेक्शन मत आने दीजिए। अब जैसे आपका इमोशन ठीक है तो दस काम एक समय पर कर लेंगे, इमोशन ठीक नहीं तो क्या किसी काम को हाथ ही नहीं लगाएंगे। तो ये जो लाइन है हमारी, ये लक लाइन है, ये हमको करियर के विषय में, मनी के विषय में क्यों दर्शाती है? क्योंकि ये इसका डायरेक्ट कनेक्शन शनि से है और शनि कारक किसके हैं? कर्म के। तो आप अपने कर्म को डिस्टर्ब किसके रिगार्डिंग कर रहे हैं? अपने इमोशंस के रिगार्डिंग, सेंटिमेंट्स के रिगार्डिंग, मूड स्विंग्स के रिगार्डिंग। आप इस पे कंट्रोल कर लीजिए, आप देखिए फिर आपकी लाइफ में सेटिस्फेक्शन ही सेटिस्फेक्शन रहेगा, फिर टेंशन कहीं से आ ही नहीं सकती। जब भी मून लक लाइन की अवेलेबिलिटी होती है, आप जैसे जातक मनमौजी होते हैं, मन का बहुत सुनते हैं, जन्म स्थान से दूर प्रगति होती है, बाहरी दुनिया लोगों से सहयोग भी प्राप्त होता है। और इस कंडीशन में देखा जाए तो कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी या आर्टिस्टिक क्वालिटी भी पाई जाती है। तो अपने किसी भी प्रकार के पैशन हॉबी को स्किप ना करें। दिन भर में कुछ हो ना हो, लेकिन अपने पैशन हॉबी को समय ज़रूर दें, क्योंकि ये आपका भाग्य है, इससे आपको भाग्य मिलेगा। आप अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंगली कुछ भी काम करिए, आधे घंटे, बीस मिनट, एक घंटा, आप पाएंगे कि आपका सारा चीज़ सिस्टम से अच्छा होने लग रहा है, सारा चीज़ सिस्टमेटिकली, अ, जो है अच्छा परफॉर्म कर रहा है। डबल लक लाइन होना, एक से ज़्यादा स्किल हाथ में देखने को मिलना। अब क्या हो रहा है कि आपके करियर में सुधार होने का एक और ये साइन है कि आपकी हथेली में सूर्य रेखा एक्टिव हो रही है। सूर्य रेखा जब इस प्रकार से एक्टिव होती है तो ये व्यक्ति के जीवन में रेपुटेशन ला करके देती है, अथॉरिटी ला करके देती है, जॉब के रिगार्डिंग सेटिस्फेक्शन देती है। इसीलिए यहाँ पर आपके सूर्य के ऊपर भी अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर आपको एक स्टार का साइन देखने को मिल जाएगा इस जगह पे। तो ये जो स्टार जैसे साइंस यहाँ पर बन रहे हैं, एक तो यहाँ पर भी बन रहा है, दूसरा एक स्क्वायर का साइन इधर पे बन रहा है, तीसरा एक और स्टार छोटा सा इधर बन रहा है। तो स्टार का साइन कहीं ना कहीं टॉप पोजीशन या अथॉरिटी में लेकर के जाता है, पैसा अच्छा देता है। तो यहाँ पर आपका सूर्य देखेंगे ये ठीक हो रहा है, क्रॉस का साइन है और भी मल्टीपल क्रॉसेज हैं, लेकिन क्रॉस ने अधिकतर अपने रिस्पॉन्स आपको दे दिए। क्रॉस का करता है यहाँ पर डिफेम देता है, बेबुनियाद इल्ज़ाम देता है, एक्सपेक्टेशन लूज होता है, यानी जहाँ जहाँ एक्सपेक्टेशन लगा है वो सब एक्सपेक्टेशन टूटेगा, तो वो सब तकरीबन हो ही चुका है। तो अब इतना नेगेटिविटी नहीं आएगा, घर परिवार का भी सुख अच्छा मिलेगा, इसलिए यशस्वी योग भी बनता दिखाई दे रहा है। और बाहरी मंगल से जब ऐसी रेखा आती है तो पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं, तो बहुत सारे चीज़ों का यानी पे बैक यानी कर्मों को ख़त्म करने आप जैसे जातक आते हैं, इसलिए बहुत सारे लोग अपना हिस्सा लेने या देने आपके जीवन में आएंगे। यहाँ पर जब भी इस प्रकार की आकृति बनती है तो इसे कहते हैं लूप ऑफ सीरियसनेस। इस कंडीशन में भीड़ से अलग रहना, एकांत प्रिय किस्म का नेचर होना, जब भी हंसेंगे तो हंड्रेड परसेंट ऐसा है कि रोना ही पड़ेगा। ये ऐसा एक कॉम्बिनेशन है जो हंड्रेड परसेंट बैठता है। जब जब जीवन में खुल करके हंसेंगे तब तब जीवन में रोने को आ जाएगा, क्योंकि लूप ऑफ सीरियसनेस में कॉम्बिनेशन किसका आ रहा है? सैटर्न और सन का। तो ये क्या करता है कि बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ ग्रैब ही नहीं होने देता मूड स्विंग्स के कारण या सीरियसनेस के कारण। तो इस कंडीशन में क्या रेमेडी है? प्राणायाम करना या सुबह जल्दी उठना।
बहुत लाभ है इससे, सारे ग्रह आपके ठीक हो जाएंगे। आपकी हथेली में मरकरी बहुत अच्छा, आप बहुत अट्रैक्टिव नेचर या पर्सनैलिटी के हैं। आपके अंदर हीलिंग क्वालिटीज़ बहुत अच्छी है, दूसरों को मोटिवेट करने का, दूसरों को दुख दर्द समझ, उनको किसी ना किसी प्रकार से इमोशनल या साइकोलॉजिकल वे से सपोर्ट करना और मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज होना, मल्टी टैलेंटेड होना, ये सारे कॉम्बिनेशंस एक प्रकार से देखा जाए तो पर्सनैलिटी के बिहाफ पे अच्छे माने जाते हैं। यहाँ पर इस प्रकार के कॉम्बिनेशन वेल्दी बनाते हैं, इसलिए जीवन में कभी भी काम की, लोगों की या पैसों की कमी नहीं पड़ेगी आपको। और आपको बिजनेस में बहुत ज़्यादा लाभ है। इंडिपेंडेंट वर्क से आपका ग्रोथ अच्छा है। अगर आप कुछ साल पहले अगर एनालिसिस किया मतलब किए हुए रहते या आते तो मैं आपको डायरेक्ट ये सजेशन देता कि जॉब आपके लिए है ही नहीं। लेकिन अभी जैसा सीनेरियो सारा अच्छा हो रहा है तो अब ये सजेशन देना यहाँ पर वैलिड नहीं रहेगा। लेकिन अगर इनकेस अगर आपके अंदर कोई भी इच्छा है इंडिपेंडेंट वर्क करने की तो आंख बंद कर आपको कर लेना चाहिए, क्योंकि उसमें आपको पैसा भी है, समृद्धि भी है, प्रगति भी है, खुशहाली भी है। बायफोर्क का साइन फ्लर्टी रोमांटिक नेचर का बनाता है और हार्ट लाइन में जब इतना सारा आइलैंड का फॉर्मेशन हो, इतना सारा इन द सेंस छोटे छोटे ही बने हुए हैं ये, तो ये हेल्थ के रिगार्डिंग या जब क्या होता है कि जब व्यक्ति का इमोशंस निकल नहीं पाते हैं, इमोशंस दबे रह जाते हैं, जब किसी के सामने दुख नहीं बांट सकते, अपनी बात को क्लियर कट कह नहीं सकते, जब ऐसा लगता है कि कोई व्यक्ति हमको समझेगा नहीं, तब भी ऐसे बाउंडेशंस क्रिएट हो जाते हैं। तो कुछ मत करिए, राइटिंग हैबिट डालिए, अपने जितने भी दिल की बातें वहाँ लिखिए, या थोड़ा सा जो है पब्लिक गैदरिंग करिए, लोगों से जाकर के मिलिए। तो अगर आप अपने इमोशंस को बाहर निकालेंगे, थोड़ा फिजिकल एक्टिविटी जो है प्रेफर करेंगे, खान पान का समय निर्धारित करेंगे, सोने का समय निर्धारित करेंगे, आपको हेल्थ के रिगार्डिंग क्या किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग इशू नहीं आएगा। यहाँ पर हार्ट लाइन सैटर्न पर रुका है, इसलिए ये थोड़ा सा आपको वर्कोहोलिक बनाएगा और मनी माइंडेड करियर ओरिएंटेड बनाएगा। तो इसलिए जितना अपने आप को हो सके बिजी रखिए, खाली बैठेंगे स्ट्रेस, प्रेशर या मूड स्विंग्स बढ़ेगा। इमोशनल थोड़ा सा ज़्यादा आप थिंक करते हैं, इमोशनल ही डिसीजन लेते हैं। बीच में जब इस प्रकार की रेखा जाती है तो प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी देता है, अंधभक्ति नहीं देता। तो इस कंडीशन में सदगुरु जी, श्री रविशंकर जी या फिर ओशो के जो थॉट्स हैं आप जैसे जातकों को बहुत ज़्यादा लुभाते हैं। माइंड लाइन जब इंडिपेंडेंट चलती है तो ये बताता है कि बचपन से आप इंडिपेंडेंट थॉट के रहे हैं, ओपन माइंडेड रहे हैं, खर्चीलापन ज़्यादा ये दर्शाता है, किसी से दब के या किसी के सुनने की आदत नहीं रही है, तो इसीलिए ये दर्शा रहा है कि अपने ज़िद पर आप अड़िग रहते हैं। माइंड लाइन लॉन्ग है तो लॉन्ग हार्ड डीप स्टडीज़ को ये दर्शा रहा है। और बायफोर का sign multi talented, multitasking nature और एक से ज़्यादा चीज़ों में इंटरेस्ट या एक से ज़्यादा चीज़ों में इंगेज होना, यानी एक समय पर एक से ज़्यादा काम करने की योग्यता को देता है। चतुर चालाकीपन भी देता है, ये क्लेवर बनाता है। और मेंटल स्ट्रेंथ, पावर या अर्निंग कैपेबिलिटी या सिचुएशन हैंडलिंग कैपेसिटी, इस प्रकार का माइंड लाइन अच्छा देता है। डिग्री बहुत अच्छी आप जैसे जातकों के पास पाई जाती है। दुनिया भर का सारा ज्ञान आप जैसे जातकों के पास तकरीबन होता है एक्सपीरियंसेस के अकॉर्डिंगली।
लाइफ लाइन के ऊपर यहाँ भी देख सकते हैं कि मंगल की कितनी सारी भूमिका है। तो बचपन में हेल्थ इशू, माइनर एक्सीडेंट, छोटी मोटी चोटें लगातार लगते रहना, घरेलू हिंसा, तकलीफ, परेशानी देखना, और या बुलिंग होना, या फिर कहीं ना कहीं लाइफ जो है एक कंफर्टेबली रन ना होना, उतार चढ़ाव लगा रहना। लेकिन इसमें सब में आपने विजय जो है उम्र 24-25 के आसपास से पाई, क्योंकि ये प्रोग्रेस लाइन उसी समय निकली है। लाइफ लाइन में चेंजेस भी अराउंड 26-7 में हुआ है, जो लग्जरीज कंफर्ट को बढ़ाया है। और बस ये लास्ट स्ट्रगल है, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, पूरी की पूरी लाइफ लाइन आपकी बेस्ट हो रही है, कोई भी स्ट्रगल या स्ट्रेस लाइन फिर नहीं है। बाय फोर के, के ये सारे साइन, बहुत सारे ट्रैवलिंग, एक से ज़्यादा जगह पर रेसिडेंस और मल्टीपल लोगों के सपोर्ट बहुत जल्दी हील होने जैसे योग को, को दर्शाता है। आपके जीवन में जितने भी लोग आए वो लंबा टिक ही नहीं पाए। आपका अटैचमेंट हालांकि सबसे अच्छा रहा, लेकिन सपोर्ट हमेशा अलग-अलग लोगों से अलग-अलग समय पर मिलता रहा। तो ये इसी बात को दर्शा रहे जो हमने यहाँ पे देखा कि ये डेप्ट है, इस जीवन में आपको क्लियर करना है। तकरीबन क्लियर हो ही चुका है, थोड़े बहुत और बचेंगे रहेंगे तो वो भी हो जाएगा। जिन लोगों से सपोर्ट मिल रहा है, जो लोग अपना हिस्सा लेने आएंगे वो लेके जाएंगे। यहाँ पर इसके अलावा जितनी भी आड़ी तिरछी रेखाएं हैं ये थोड़ी सी अननेसेसरी वरीज को इंडिकेट करती है। तो आप over thinking, negative thinking, family pressure, किसी भी प्रकार के जजमेंट या एक प्रकार से किसी भी प्रकार के नेगेटिविटी से दूर रहिए। शुक्र आपका अच्छा होगा तो peace, happiness, pleasure, desire, ambition सब फुलफिल करेगा। आप बहुत शौकीन किस्म के इंसान हैं, कला प्रेमी, साहित्य प्रेमी है, फैशन, ब्यूटी, इंटीरियर डिजाइनिंग के प्रति इंटरेस्ट, नॉलेज अच्छा है। इवेंट मैनेजमेंट में आप जैसे जातकों का बहुत अच्छा स्कोप या सक्सेस या मन लगता हुआ दिखाई देता है। शादी ब्याह या फिर सोशल गैदरिंग जैसे कार्यों से बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। फ्रेंड सर्कल अच्छा इस कंडीशन में होता है। ये शुक्र डिस्टर्ब है इसलिए ये सारे सुख आपको नहीं दे पा रहा है, इसको ठीक कर लीजिए। साइकोलॉजिकल वे से अपने आप को जो है एक प्रकार से स्मूथ व पॉजिटिव रखिए। देखिए लाइफ में चारों तरफ पॉजिटिविटी आ जाएगी। इस प्रकार की जब लाइन निकलती है तो बिजनेस में बचपन से भाग्य बहुत अच्छा रहता है, इसलिए आप जैसे ज़्यादा अगर किसी के बिजनेस पार्टनर भी बन जाते हैं तो भी लाभ उन लोगों को मिल जाता है। और अगर हम केतु के विषय में बात करें तो केतु का पोजीशन कुल मिलाकर के सामान्य है। और चंद्र के ऊपर देखें तो ट्रायंगल जैसे इंपॉर्टेंट सारे साइन है, तो बर्थ प्लेस से दूर प्रॉपर्टी होना इस कंडीशन में आम बात होती है। और money triangle at the end available है तो पैसा अच्छा आएगा, रुकेगा, बचेगा भी। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।